हेलो गाइज, aaj ke es video mai aap log Janege future indefinite tense. इस वीडियो में हमने कवर किया है अफर्मेटिव और negative सेंटेंसेस। तो इसमें हम पहले सबसे देखेंगे, इसमें future indefinite tense की पहचान जानेंगे, उसके बाद उसका रूल्स बताएंगे और इसमें स्ट्रक्चर भी देखेंगे। तो फ्यू-, तो future indefinite tense की जो पहचान है वो इस प्रकार है। जिन हिंदी वाक्यों के अंत में गा, गी, गे आदि शब्द आ जाएं, वे सेंटेंस जो होते हैं वो future indefinite tense के कहलाते हैं। तो इसमें सबसे पहले हम देखेंगे अफर्मेटिव सेंटेंस का स्ट्रक्चर। इसमें सबसे पहले लिखा जाएगा सब्जेक्ट। सब्जेक्ट का मतलब होता है कर्ता, जो शुरुआत में आ जाता है। फिर उसके बाद में विल या शैल, इसमें से कोई एक चीज़ लगेगा। फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस उसमें ऑब्जेक्ट लगाएंगे। तो इसमें सबसे पहले रूल देखेंगे। अब इसमें रूल देखते हैं, आई और वी के साथ लगेगा शैल और बाकी जितने भी सब्जेक्ट होंगे उसमें लगेगा विल। तो इस सेंटेंस का जो एग्जाम्पल है वो पहले देखते हैं। इसमें लिखा है मैं आज यह पुस्तक पढ़ूंगा। तो इस सेंटेंस को बनाने के लिए सबसे पहले इसमें सब्जेक्ट देखते हैं। इसमें है आई, तो I means होता है मैं। अब यहाँ पर शैल लगेगा क्योंकि आई के साथ बताया है शैल, शैल लिख लिया। अब इसमें लिखेंगे रीड। रीड मीन्स पढ़ना होता है तो रीड करेंगे फर्स्ट फॉर्म। अब this book, यह किताब है तो दिस और बुक लिखेंगे, बी डबल ओ के। अब यहाँ पर लिखा है आज, तो इसका मतलब है टुडे। तो इस तरह से कंप्लीट हो जाएगा। अगला सेंटेंस लिखा है हम तुम्हारे साथ इलाहाबाद चलेंगे। तो यहाँ पर वी, we means होता है हम, तो यहाँ पर वी हो गया। वी के बाद लगाएंगे इसमें शैल, शैल का प्रयोग करेंगे वी के साथ। अब यहाँ पर लिखा है गो, चलेंगे तो यहाँ पर लिखेंगे गो टू, टू लिख लिया है इसलिए डायरेक्शन के लिए, और इलाहाबाद लिखेंगे A double L A H A B A D, Allahabad हो गया। और तुम्हारे साथ है तो विद you लिखेंगे, विद you. तो इस तरह से कंप्लीट हो जाएगा। आगे का सेंटेंस देखिए, तुम अपने मित्रों की सहायता करोगे। तो यहाँ पर लिखेंगे सबसे पहले यू, you means होता है तुम, तो यहाँ पर हो गया यू। अब इसमें लगाएंगे will. Will लिखने के बाद यहाँ पर हेल्प मीन्स सहायता करना होता है तो हेल्प लिखेंगे। हेल्प के बाद लिखेंगे अपने मित्रों हैं तो यहाँ पर your friend लिखेंगे। यू के साथ अपना की लिखता है your friend, F R I E N D, S लगाइए क्योंकि दोस्त बहुत से हैं, इस तरह से बन जाएगा। आगे का सेंटेंस देखिए, वे तुम्हारी सहायता कल करेंगे। तो यहाँ पर लिखेंगे दे, दे मीन्स होता है वे, T H E Y they, और इसमें लगेगा will, helping verb will हो गया। अब हेल्प मीन्स सहायता करना होता है तो हेल्प लिखेंगे। अभी इसमें देखिए फ्रेंड्स, तुम्हारी है तो यू लिखेंगे, you और कल है इसमें सेंटेंस में तो हम लिखेंगे कल की टुमारो। जब आने वाला कल हो तो टुमारो लिखेंगे T O M O double R O W. तो इस तरह से कंप्लीट हो जाएगा। अगला सेंटेंस देखिए, मैं स्टेशन पर अपना समय व्यतीत करूँगा। तो यहाँ पर सबसे पहले सब्जेक्ट लिखेंगे आई, आई के साथ लगेगा सेल, सेल हो गया। अब इसमें स्पेंड करना होता है, मतलब व्यतीत करना का लिखेंगे spend, S P E N D, spend हो गया। और अपना टाइम है तो यहाँ पर लिखेंगे माई के, माई लगेगा अपना के लिए, आई के साथ माई लगता है, और यहाँ पर हो जाएगा टाइम। और स्टेशन पर है तो on the station, S T A T I O N. तो इस तरह से कंप्लीट हो जाएगा। अगला सेंटेंस लिखा है, वह कल एक मधुर गीत गाएगी। तो यहाँ पर लिखेंगे सी, सी लिख जाएगा, सी के साथ लगेगा विल, विल हो गया। अब यहाँ पर सिंग मीन्स गाना होता है तो S I N G sing हो गया। और ए लिखेंगे एक मधुर गीत, तो a sweet song, S W double E T sweet song, S O N G song means गीत। अब कल है तो आने वाला कल होता है तो टुमारो लिखेंगे, T O M O double R O W. तो इस तरह से बनेगा। अब देखते हैं negative सेंटेंसेस। negative सेंटेंसेस बनाने के लिए सबसे पहले इसका स्ट्रक्चर देख लेते हैं। यहाँ पर लिखेंगे सबसे पहले सब्जेक्ट, फिर विल और सेल, इसमें से कोई एक चीज़ लगेगा, उसके बाद नॉट लगाएंगे, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट लिखा जाएगा। तो इस सेंटेंस को बना के देखते हैं। पहला सेंटेंस लिखा है वह आज यहाँ नहीं आएगा, तो यहाँ पर लिखेंगे ही, ही मीन्स होता है वह, और इसमें लगेगा will not लगाइएगा क्योंकि विल के बाद हमने नॉट बताया है, नॉट कम मीन्स आना होता है तो कम लिख लिया, और here means होता है यहाँ, और टुडे लिखेंगे क्योंकि इसमें से आज दिया हुआ है, तो इस तरह से बनेगा। आगे का सेंटेंस लिखा है हम तुम्हारी सहायता नहीं करेंगे, तो यहाँ पर लिखेंगे वी, वी के साथ लगेगा सेल, बी सेल, इसमें नॉट का यूज करेंगे क्योंकि नहीं वाला है, और help you, H E L P U, you means तुम्हारी, मतलब यहाँ पर हो गया। आगे का सेंटेंस जो लिखा है उसे देखते हैं। राम आज पत्र नहीं लिखेगा, तो इसमें सबसे पहले सब्जेक्ट है राम, तो यहाँ पर राम की लिखेंगे सबसे पहले, राम के साथ विल लगेगा तो will not का यूज करेंगे। राइट मीन्स लिखना होता है, W R I T write, और ए लेटर लिखेंगे L E double T E R, और आज है तो टुडे लिखेंगे T O D A Y. तो इस तरह से कंप्लीट हो जाएगा। आगे का सेंटेंस लिखा है वह गाली नहीं देगा, तो यहाँ पर लिखेंगे ही, ही मीन्स होता है वह, सब्जेक्ट इसमें ही है, ही के साथ विल का यूज करेंगे, will not, और एब्यूज लिखेंगे, एब्यूज मीन्स गाली देना होता है, A B U S E. तो इस तरह से बन जाएगा। लास्ट वाला सेंटेंस लिखा है मैं बाजार नहीं जाऊंगा, तो इस सेंटेंस को बनाने के लिए सबसे पहले आई का यूज करेंगे, I means होता है मैं, और आई के साथ लगेगा सेल, अब इसमें नॉट भी लगेगा तो नॉट का यूज कर लेंगे। अब लिखेंगे गो मीन्स जाना, go to market, M A R K E T. इस तरह से ये कंप्लीट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अभी तक आपने super english class channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड कलर के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लो और हम मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।